अस्टामरेकुम स्टूडेंट्स चांदकील है लेक्टर इंग्लिश इन हाई एजूकेशन डेपार्टमेंट बटा आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे एजे के पी एस सी एस टी जेनरल लाइन्स की जो सीट्स अनाउंस होई है उनके हवाले से और इस वीडियो में कर सकते हैं सबसे पहले मेरा बटा अगर हम एजूकेशन की बात कर लें तो अगर आप एस एस टी जेनरल एजे के पी एस सी में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका मास्टर्स या बी एस होना चाहिए सोशल साइंसेज में सिक्स्टीन यर्ज ओफ एजूकेशन आपकी होनी चाहिए यानि कि आपका में इंग्लेश, में अर्दू, में इस्लामिक स्टेडीज, में पोल साइंस, में हिस्ट्री, कोई भी मास्टर्स प्लस आपका बी एड कंप्लीट होना जरूरी है सिक्स्टीन यर्ज ओफ एजूकेशन प्लस बीएड और ये बना बटा सोशल साइंसेज में जो प्यूर साइंसेज के सबजेक्ट्स हैं जैसे बौटनी, जॉलोजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, कम्प्यूटर इनकी जो सीड्स हैं वो अलैदा से हैं तो यो ये सेस्टी जेनरल लाइन्स की सीड्स हैं ये बन्यादी तोर पे बिटे सोशल साइंसेज से रिलेटेड हैं और इन में या सिंपल वर्ड्स में हम ये कह सकते हैं कि जो आर्ट्स के मजामीन हैं प्लस बीएड आपका है तो आप इलिजिबल हैं अपलाई करने के और ये ही प्रफेशनल डिग्री भी कंसिडर होगी इसके साथ आपको किसी और सबजेक्ट में मास्टर्स की या बीएड की जरूरत नहीं है एज के हवाले से हम बात कर लें मेरा बटा तो इसमें जो मिनिमम एज है वो 22 येर्ज है और अपर एज रिलेक्सेशन के साथ जो मै लेक्सिमम 40 येर्ज और इसकी अपलाई करने की जो डेट है बिटे वो 9 फेबरी लास्ट डेट है तो आप लोगों ने अगर अभी तक अपलाई नहीं किया अगर आप इलिजिबिलिटी क्राइटरिया को मेट करते हैं तो बिटे मेक शूर कि 9 फेबरी से पहले पहले आप ल बेस तो उसमें 30 MCQs जो है वो पेडागोजी के होते हैं 20 MCQs जो है वो English Grammar के होते हैं English Grammar के अंदर मेरा बिटा जो फर्दर अगर हम इसकी Subdivisions की बात करते हैं तो इसमें Verb and Tenses है और इसके अलावा Parts of Speech है, Sentence Structuring है, Then मेरा बिटा इसमें जो Correction है, Proposition है, Articles है और Narration है, Active Passive ये सारी की सारी चीज़ें आ जाती हैं, इसी तरह से 20% जो है वो उर्दू Grammar का Portion होता है, और Then जो है 10% पाक स्टेडिज का Portion है, 10% जो है वो जो किश्मीरियात के हवाले से, अजाद किश्मीर के हवाले से बिटे 10% इसका Portion होता है, और 10% जो है वो Islamic Studies का, दोबारा बिटे हैं, 20% मार्क उर्दू Grammar के होते हैं, 10% मार्क पाक स्टेडिज के होते हैं, 10% मार्क एजे के स्टेडिज के होते हैं, और 10% मार्क जो है मिरा बिटा वो Islamic Studies के होते हैं, तो ये 5-6 चीज़ें आपको प्रिपेर करनी होती हैं, टेस्ट को क्वालिफाई करने के लिए, अब management है, evaluation है, discipline है, early childhood education है, record keeping है, management theories है, educational psychology है, educational philosophy है, ICT in education है, तो अब इन सारी चीज़ों को प्रिपेर करने के लिए, जब बचे directly बटे किसी भी mcqs book पर जाते हैं, या कहीं से मेरा बटा mcqs का data उठाते हैं, और उसको cram करने की कोशिश करते हैं, तो वो उस तरह से उन को जस्ट पढ़ के concept build up होते हैं, इसी तरह से बटे बन्यादी तोर पे English grammar का, कि जब तक आपको basics clear नहीं है, तब तक मेरा बटा आपकी mcqs जो हैं, वो ठीक नहीं हो सकते, तो इस पे मैं आपको कुछ suggest कर दू तियारी के हवाले से, कि आप अपने जो topics हैं, ये सारे के सारे इनको streamline करें, पहले आप pedagogy के topics को streamline करें, देन मेरा बटा English grammar के topics को, देन उर्दू grammar के topics को, फिर पाक studies के topics की एक list बनाएं, साथ मेरा बटा AJ के studies के topics की list बनाएं और साथ Islamic studies के topic की list बनाएं, और उसके according जो है, चीज़ों को पहले subjective way में पढ़ें, देन मेरा बटा उनके one liner information प पढ़ेंगे तो इस तरह से आपकी त्यारी इस वे में हो जाएगी कि आप इंशाला शूरली टेस्ट को क्वालिफाइग कर सकेंगे MK प्रपेशन्स अलहमदुल्ला एक established online institution है जिसे हम पिछले पांच साल से त्यारी करा रहे हैं लेक्चर इंग्लिश की लेक्चर बायलोजी की लेक्चर बॉटनी की लेक्चर उर्दू की और इसके अलावा पीपीएसी एफपीएसी और स्पीएसी एजेके पीएसी की जो educators की school education department में seats announce होती है उनकी और अलहमदुल्ला अलाट आफ आर students are working in different government sectors तो बिटे इसका जो session है SST General का ये हमारा 15th Feb से start होने जा रहा है इस session की मैं details आपके साथ share करता चलूं बिटे के ये 3 month का session है और इस 3 month के session के जो charges हैं वो just 5,000 है और इसमें हम आपको complete preparation कराएंगे पेडागोजी की, English grammar की, उर्दू grammar की और इसके साथ पाक studies की और एजेके studies की एंड मिरबटा Islamic studies की तो इसमें हमारा तरीका ये होता है मिरबटा के after registration हम paid group में अपना एक तोर उसले बस break up शेयर करते हैं और उसले बस break up के according topic wise हम अपने notes शेयर करते हैं और alhamdulillah वो notes हमने इस तरहां से prepare किये हैं कि उन में subjective, one liner और objective ये तीनों चीज़े topic wise होती है और बच्चे उनको prepare कर लें तो maximum chances ये होते हैं कि वो इन्शाला अपना return clear कर लेंगे तो बटा हम topic wise अपने notes शेयर करते हैं then topic wise हमारी testing होती है वो जो testing है उसकी हम key share करते हैं और plus उसकी discussion कराते हैं तो almost मेरा बटा ये पूरे session के हमारे जो round about 40 to 45 test होते हैं जिनके charges just 5000 हैं if you are interested to join बटे तो आप हमारे given numbers पे contact कर सकते हैं mk professions के नाम से हमारा youtube channel है इसी नाम से हमारा facebook page है इस video के end पे भी आपको मेरा number भी मिल जाएगा तो बटे आप लोग हमारे session का अगर हिस्सा बना चाहते हैं तो 15 फेब से ये session स्टार्ट होने जा रहा है आप लोग registration अपनी 15 फेब से पहले करा लें और registration का method बटे ये है कि आप हमारे given numbers पे अपनी fee submit करेंगे 5000 fee है fee submission का screenshot शेयर करेंगे अपना name qualification साथ bracket में AJKPSC SSD general लेके हमारे given numbers पे आप whatsapp करेंगे ये सारी चीजें तो आपको paid group में add कर लिया जाएगा वहाँ पे आप लोगों के साथ सले बस break up भी share हो जाएगा जिस पे dates भी mention होंगी given dates में आपको topic wise जो है मेरा बटा वो हम notes भी provide करेंगे test भी provide करेंगे और keys भी provide करेंगे और इस तरह से topic wise हम discussions कराएंगे और इन्शाला इस session को join करके आपके जो written test है इसको qualify करने के जो chances हैं वो maximum हो जाएंगे thank you very much जी stay blessed, Allah Hafiz